नमस्कार दोस्तों, ये एक छोटा सा वीडियो है मनी मैनेजमेंट के बारे में। आप में से बहुत से लोग कई टाइम फ्रेम्स पे ट्रेड करते हैं, अक्सर मोस्टली लोग तो पाँच मिनट पे करते हैं। आपको ये पता होगा कि हर टाइम फ्रेम पे बाय सिग्नल मोटा मोटा एक जैसा होता है। जैसे एक अप ट्रेंड में पाँच मिनट के ट्वेंटी पीरियड एवरेज के नीचे ले सकते हैं, पंद्रह मिनट के ट्वेंटी के नीचे ले सकते हैं, आवरली के ट्वेंटी के नीचे ले सकते हैं। तो इसमें एक मॉडिफिकेशन करें, अगर आप 2000 शेयर करते हैं तो वो 2000 मैक्सिमम क्वांटिटी जो है वो 60 मिनट पे करें, उससे कम क्वांटिटी 1500 करें 30 मिनट पे, पंद्रह मिनट के टाइम फ्रेम पे करें 1000 और पाँच मिनट पे करें 500। इसकी वजह क्या है कि पाँच मिनट के टाइम फ्रेम का सिग्नल सबसे ज़्यादा रिस्की होता है, उसके चलने की प्रोबेबिलिटी सबसे कम होती है। तो जैसे जैसे टाइम फ्रेम बढ़ता जाए वैसे वैसे अपनी क्वांटिटी बढ़ाएँ, ताकि जब आपके पास मैक्सिमम पोजीशन हो तो बहुत तेज़ी से आइटम जो है वो आपके फेवर में चले। ये फ्यूचर्स ऑप्शंस हर चीज़ में यूज़फुल है। और अगर आप इस तरह से मनी मैनेजमेंट करें तो जब आप पाँच मिनट पे काम करते हैं तो आपको छोटा मुनाफा लेना चाहिए, जैसे निफ्टी ऑप्शन में 25 पॉइंट, जैसे अगर आप बड़ा, बड़े टाइम फ्रेम पे 60 मिनट पे है तो निफ्टी ऑप्शन पे आप 200 पॉइंट तक ले सकते हैं। तो इस तरह से अपने प्रॉफिट्स भी जो है अलग-अलग रखें, स्टॉप लॉसेज अलग-अलग रखें और क्वांटिटीज़ अलग-अलग रखें, तो इससे आपको छोटे और बड़े दोनों टाइप के प्रॉफिट्स होंगे और इससे जो है इम्पल्सिव ट्रेडिंग बंद हो जाएगी। क्योंकि अगर आप बिना मौके के मैक्सिमम क्वांटिटी करेंगे तो चांसेस are कि आपका ट्रेड नहीं चलेगा। तो अपनी ट्रेडिंग को इस तरह से स्ट्रक्चर किया जा सकता है। फ़िलहाल के लिए इतना ही, अगले वीडियो में मिलते हैं।